Hello friends, welcome back to my YouTube channel plants and pets lover. Friends, आज हम एक ऐसे fertilizer के बारे में बात करेंगे जो हम अगर हम अपने प्लांट में देंगे तो उससे हमारे प्लांट पे भर भर के फ्लावरिंग होगी, चाहे वो विंटर फ्लावरिंग प्लांट हो और चाहे परमानेंट। और उसको आप अगर बनाकर पंद्रह दिन में एक बार अपने प्लांट में यूज़ करेंगे तो आपको रिज़ल्ट बिल्कुल मिलेगा। और कैसे बनाना है और किस चीज़ से बनाना है वो आगे मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स, ये है आज का जो fertilizer. इसको तैयार करके रखना पड़ेगा, टाइम लगता है थोड़ा। इंस्टेंट बनाने वाला fertilizer ये नहीं है फ्रेंड्स। और ये देखिए गुड़, गुड़ जैसे कि हमारे लिए फ़ायदेमंद है, गुड़ या जैगरी जो भी आप कहते हैं फ्रेंड्स इसको, तो गुड़ आयरन का खजाना है। आयरन इसमें बहुत ही प्रचुर मात्रा में है और इसके साथ साथ इसमें बहुत सारे पौष्टिक तत्व हैं। और Sardiyo me तो गुड़ और मूंगफली सभी खाते होंगे, तो आपकी किचन में ज़रूर गुड़ होगा, तो आप गुड़ से fertilizer बनाकर तैयार कीजिए। और इसके साथ अगर methi भी मिलाकर आप तैयार करेंगे fertilizer, मैंने फ्रेंड्स तैयार करके रखा हुआ है इसका fertilizer, और मैंने संतरे के छिलके और गुड़ का भी fertilizer तैयार करके रखा हुआ है। तो ये दो fertilizer आप तैयार करके ऐसे रखिए, बहुत ही बेस्ट हैं, Sardiyo के लिए फ़ायदेमंद है। और methi सीड्स, methi सीड्स तो फ्रेंड्स मैंने पहले भी methi सीड्स के ऊपर एक वीडियो फ्रेंड्स शेयर की हुई है। तो methi हमारे plants के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। methi एक किचन में मिलने वाला एक मसाला है, आपकी किचन में ज़रूर होगा और methi हमारे लिए भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो methi में तो बहुत ही अच्छी मात्रा में फॉस्फोरस भी है, पोटेशियम, सोडियम, जिंक, विटामिन्स हैं इसमें, ए बी सी और फॉलिक एसिड भी है फ्रेंड्स। और इसमें फाइबर है, मैग्नीशियम है, आयरन भी इसमें, कैल्शियम, तो इसमें इतने सारे न्यूट्रिशंस हैं। तो ये दोनों चीज़ मिल करके जब fertilizer तैयार करेंगे हम इनका, तो ये ज़बरदस्त रिजल्ट होंगे। ये देखिए एक महीना हो गया है, मैंने एक लीटर पानी में ये मैंने अंदाज से ही ली थी, वैसे आप नाप करके ले सकते हैं। पच्चीस ग्राम methi तो पच्चीस ग्राम गुड़ इक्वल लेना है, इक्वल पार्ट रखना है आपको। तो ये देखिए ये fertilizer बनके तैयार। methi के जो सीड्स हैं बिल्कुल ही गल चुके हैं और ये अब हम अपने प्लांट में देना है इसको। बहुत ही ये देखिए गाढ़ा सा घोल बन गया है, बिल्कुल लिस लिसा सा, ये देखिए। और अब इसको अपने प्लांट में ऐसे ही नहीं डालना है, इसको डाइल्यूट करके डालना है और इसको बहुत ही कम क्वांटिटी में लेना है आपको। और फिर आप इसको किसी भी प्लांट में दीजिए। फ्लावरिंग प्लांट पे तो इसका ज़बरदस्त रिजल्ट है। मैं इसको यूज़ कर चुकी हूँ फ्रेंड्स और मैं अब दोबारा इसको यूज़ कर रही हूँ। तो जब इसको आप भिगो कर रखेंगे फ्रेंड्स, एक महीने के लिए भिगो कर छोड़ना है तो इसको बीच बीच में आपको डेली एक दो दिन के बाद आप इसको खोलते रहिए, नहीं तो इसमें गैस भर जाती है तो फिर डब्बा भी हमारा फट सकता है। तो इसलिए इसको डेली खोल करके और हिलाइए इसको और फिर बंद करके रख दीजिए। ये देखिए मैंने लिया है फ्रेंड्स थोड़ा सा ही, तो मैंने एक डेढ़ लीटर इधर पानी लिया है। आप एक लीटर में बीस एम एल मिला सकते हैं, ये हिसाब रख रख सकते हैं, क्योंकि इसको कम ही मिलाना है, पतला सा घोल बनाकर ही अपने प्लांट में दीजिए। और ये फ्रेंड्स मेथी सरसों की खली के बराबर ही हमारे प्लांट में फ़ायदा करती है। अगर आपके पास सरसों की खली नहीं है तो आप मेथी सीड्स का फर्टी पीस करके भिगो करके वैसे भी डायरेक्ट fertilizer बना कर दे सकते हैं एक दो दिन रख करके। तो ये ये वाला जो प्रोसेस है ये थोड़ा लंबा प्रोसेस है, लेकिन इसका रिज़ल्ट गजब का है। अब ये देखिए मैंने मिलाया है फ्रेंड्स, ऐसा पतला घोल रखना है और आप इसको अब किसी भी प्लांट में दीजिए, आपको बहुत ही सारे न्यूट्रिशंस अपने प्लांट को दे देंगे इसके साथ पानी के। तो जो भी इधर मेरे सारे प्लांट हैं मैं सब में दूंगी फ्रेंड्स, तो आप भी सब फ्लावरिंग प्लांट में दीजिए और इसका स्प्रे भी कर सकते हैं, क्योंकि स्प्रे से भी हमारे प्लांट को न्यूट्रिशंस मिलेंगे, तो आप इसका स्प्रे भी अपने प्लांट पर कर सकते हैं। हाँ, थोड़ा और कम क्वांटिटी आपको इसकी मिलानी पड़ेगी और इससे हमारे प्लांट में कुछ भी कीड़े मकोड़े भी नहीं होंगे, चींटियाँ भी नहीं होंगी, जो बैड बैक्टीरिया हैं वो भी खरा ख़त्म होंगे इससे। इसकी स्मेल से ही चींटियाँ वगैरह भी और कीड़े वगैरह मर जाते हैं। तो फ्रेंड्स ये था मेथी और गुड़, दोनों चीज़ें जैसे हमारे लिए फ़ायदेमंद है ऐसे ही हमारे plants के लिए भी फ़ायदेमंद है। तो देखिए इधर मैं सारे जो मेरे Winter Flowering plants हैं तो मैं इधर सब में दूंगी और प्लांट की इससे ग्रोथ भी होगी, और जिस प्लांट पे फ्लावरिंग नहीं हो रही है तो फ्लावरिंग भी इससे शुरू होगी। ऐसा नहीं है फ्रेंड्स कि हमने आज डाला और क्विक आपको दो तीन दिन में ही फ्लावरिंग आनी शुरू हो जाए, ऐसा नहीं है। किसी प्रोसेस में टाइम लगता है, ऐसे ही फ्लावरिंग का भी है फ्रेंड्स। हमारा plants ग्रो करेगा, बड्स बनेंगी, बड्स बनने के बाद फिर फ्रेंड्स उसको खिलने में टाइम लगता है। तो यही हमारे प्लांट का है फ्रेंड्स, नेचर का भी। तो प्लांट तभी फूल देंगे जब उनकी ग्रोथ अच्छी होगी और कलियां बनेगी उन पे। तो फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो, अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए।